नमस्कार दोस्तों हमारे योट्यूब चैनल आयरगयन योट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और आज इस वीडियो में हम जाने वाले हैं कि सुबह गुंगुने में पानी में शेहत और निम्बू मिलाकर पीने से आपको क्या लाब हो सकते हैं इस बात को तो हम सभी जानते हैं कि सुबह एक गुलास गुंगुने पानी में निम्बू का रस और शेहत मिलाकर पीना स्वास्थी के लिए काती अच्छा होता है शेहत को गर्म पानी के साथ लेने से वजन कम होता है और इसके नियमित सेवन से सेहत से जुड़ी कई समस्याओं का हमेशा के लिए निजात मिल जाता है पहला है पाचन तंत्र सुधारे अच्छे पाचन के लिए सुबक गर्म पानी में शेहत और निम्बू मिलाकर पीना अच्छा होता है यह पेट को साफ करने में मदद करता है यह लिवर में रस का उत्पादन करता है जिसे पाचन तंत्र को काफी अच्छी मदद मिलती है तरीन में मौझूद किसी भी तरह के संक्रमन को दूर करने में मदद करता है। नेक्स्ट है कब्ज दूर करता है। यह मिशन कब्ज के लिए तत्काल उपा है। यह आथ को प्रोचसाहित कर मल त्यागने में मदद करता है। मोखिक स्वास्थ में सुधार एसिडिक प्रकति का निम्बू, शहत और गुनगुने पानी के साथ सांसों की बदबू तुरंद दूर करने में मददगार होता है निम्बू अपनी लार, ग्रंतियों को सक्री और आक्रामक बैक्टिरिया को मार कर मुशिद करने में मदद करता है सांस में बद्बू का कारण जीब पर सपेद परत का गठन भी है परंतु ये रस इस परत को हटा देता है और सांस की जो बद्बू होती है वो नैचुरल तरीके से खतम कर देता है मुत्र वर्दक के रूप में कायर्य करता है शेहद में बहुत शक्तिशाली एंटी बेक्टिरियल गुन होते है इसमें कई प्रकार के संक्रमन को दूर करने की शक्ति होती है और निम्बू पानी के साथ ये मिश्रन काफी शक्तिशाली बन जाता है ये आपके मुत्र मार को साफ करने में सबसे अच्छा तरीका है प्रेरित करता है और अगर सबेरे आप गर्म पानी और निम्बू के साथ लेते हैं तो पूरे दिन आपको ये उर्जार से भरा रखता है वजन गटाने में मददगा शहद और निम्बू के साथ गर्म पानी में बड़ी मात्रा में फाइबर मोजूद होता है जो भूक की इच्छा और सुगर लेवल को कम करके परियाप्त एनर्जी प्रदान करता है इस तरह से शेवन करने से दिन पर में आपकी जो बोजन की मात्रा होगी वो कम हो जाएगी तवचा के लिए लाबकारी तवच्छा के लिए निम्बु के लाब अगी नित है लेकिन इसके अलावा इसमें मौजूद क्लीजिंग तवग्त को शुध करने में मदद करता है नई रग्त को शुकाओं का उत्पादन करता है इसलिए शहद और निम्बू का ये सेवन तोचा के लिए काफी लाबकारी होता है पोशक तत्वो और विटामिन से बरपूर होता है ये और इसमें रोख प्रतिरोधक जो शमता होती है काफी अच्छे होती है तो दोस्तों अगर आप सवेरे गुंगुने पानी में शेहद डाल कर पीते हैं तो आपको ये लब हो सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो हमारा आईट गयान यूट्यूब चैनल आप ज़रू सब्सक्राइब करें तन्यवाद